नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं, अभी की जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि Himachal Pradesh के 19 लोगों को 19 लाख लोगों को जो है राहत भरी खबर सामने जो है आई है। तो क्या न्यूज़ सामने आई है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक Himachal Pradesh की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं, ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि सरकार ने दी राहत, एपीएल उपभोक्ताओं को इस माह दो से पाँच रुपये सस्ती मिलेंगी तीन दालें। तो एपीएल उपभोक्ताओं को मलका दाल चार रुपये सस्ती मिलेगी। कर देने वाले राशन कार्ड उपभोक्ताओं को चना दाल के लिए पाँच रुपये अधिक चुकाने होंगे। तो Himachal Pradesh के उन्नीस दशमलव पचास लाख राशन कार्ड उपभोक्ताओं को डिपुओं में जो है इस माह तीन दालें मलका, चना और उड़द एक से पाँच रुपये तक सस्ती मिलेंगी, जबकि मूंग दाल के दाम दो रुपये बढ़े हैं। उपभोक्ताओं को इस माह मलका दाल चार रुपये सस्ती मिलेगी। चना दाल गरीबी रेखा रेखा से ऊपर एपीएल के परिवारों को दो रुपये, गरीबी रेखा से नीचे बीपीएल को जो है चार रुपये और करदाताओं को पाँच रुपये सस्ती मिलेगी। उड़द दाल के दाम एक रुपये जो है कम हुए हैं, जबकि मूंग दाल के दाम सभी वर्गों के लिए दो रुपये बढ़े हैं। टेंडर प्रक्रिया के बाद तीन दालों के मूल्यों में एक से लेकर पाँच रुपये तक की कमी आई है। इस माह नए दामों के अनुसार राशन मिलेगा। एरिया मैनेजर यशपाल शर्मा ने बताया कि गत माह टेंडर हुए थे, इस माह भी इसी रेट से राशन कार्ड उपभोक्ताओं को दालें जो है डिपो में मिलेंगी। तो अप्रैल के जो है दाम आप देख सकते हैं और जून के दाम जो है प्रति किलो जो है आप चेक कर सकते हैं यहाँ पर वीडियो को जो है पॉज करके या स्क्रीनशॉट लेके। उसके बाद आगे बताया है कि डिपो में पाँच से दस रुपये तक सरसों तेल और रिफाइंड सस्ता देने की तैयारी। वहीं डिपो में जो है सरसों और रिफाइंड तेल जो है पाँच से दस रुपये तक सस्ता देने की तैयारी है। थोक भाव के दामों में गिरावट आने के कारण तेल सस्ता मिल सकता है। खाद्य आपूर्ति निगम ने दोनों तेल के लिए कंपनियों से टेंडर आमंत्रित किए हैं। पंद्रह जून तक कंपनियाँ सैंपल जमा करेंगी। खाद्य आपूर्ति मंत्री राजेंद्र गर्ग ने बताया कि यह टेंडर तीन महीने के लिए होगा। जिस कंपनी के सैंपल जो है पास होंगे उनकी फाइनेंशियल बिड जो है खोली जाएगी। उन्होंने कहा कि जुलाई से उपभोक्ताओं को डिपो में सस्ता तेल मिलने की जो है संभावना है। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है, वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक Himachal Pradesh की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।